तो हेलो गाइस वेलकम बैग माई न्यूव फूट ब्लॉग तो गाइस आज हम लोग फिर निकले हैं एक सूट पे और आज हम लोग जाने वाले गांदी धाम में एक बहुत ही आमेजिंग नास्ता का दुकान है वहां के जो अंकले वो गूंगे हैं बट वो बहुत ही अच्छ अंकल थे जो बोलनी पाते थे और बहुत अच्छा समोसा बनाते तो बहुत सैट निए उसे वह फुझी निए पहले और फोच चुके हैं तो इधर में चलाते हैं तो आई हम लोग देखते हैं इनके पाद अभी क्या क्या अबेलेबल होगा नास्ते में समोसा और मीठा चट अब यह देखे कैसे बनता है जड़ी यह कटिंग किया जा रहा है इसको अब यह क्या है मीठी चट्मिया मीठा चट्मिया और मीठा अब यह पढ़ गया प्याज अब यह से रेडी है है तो हम लोग इसको टेस्ट करते उससे पहले जो की यहां का ओनार उनसे कुछ बाते करते हैं सुरेश नाम है तो जो पहले वह रहते हैं तो आपकी क्या लगत है तो मतलब उनके नाम से बहुत खेमस था कि नाम से चल रहा है तो इदर का टाइमिंग क्या होगा तो गाइस अगर कभी घानी धाम में आते हो तो चावला तो के जस्ट एकजिट बजरंग नास्ता हाउस करके इदर आके एक बाद जरूर टेस्ट कीजिएगा हम लोग टेस्ट करते हैं फिर आप उसका सौट दिखाते हैं यह देख सकते हो गाइस अबस समोसा अबस तो गाइस लेते इस बाइस जब मस्त इसका वी घंटी डाला गया तो अबस करा दाएं और यह समोसा है जब बेस्ट नास्ता के लिए जब बेस्ट नास्ता के लिए जब बेस्टो का इस जिस्ट किया बहुत ही अच्छा है यह आप दी कभी आते हो तो मैं अच्छे बिस्केट में दे रूँगा इसरा की पर ट्राइब रूप कीजेगा और तो और जैसे की अच्छा लगा हो और अच्छा लगे तो कमेंट कीजिए कैसा आपको लगा और नेक्स्ट अगर आप भी अच्छा इस्ट्रेट फूड वाले को जानते हो तो हम एड्रेस बताइए कमेंट में लोग उतर जाने के ट्राइब करेंगे तो चलिए तब तक की लिए बाए मिलते आपको निव ब्लोग के साथ